नमस्कार दोस्तों, 17 जुलाई 2021 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। सैटरडे है तो ओवरऑल चार ही आर्टिकल्स छपे, इनमें से तीन मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं, एक रिपीटेड है। पहला आर्टिकल जो हम डिस्कस करेंगे वो है India needs a renewed health care system. नए हेल्थ मिनिस्टर साहब आए हैं मनसुख मंडविया साहब। ये नए हेल्थ मिनिस्टर साहब क्या कर सकते हैं, इंडिया में हेल्थ केयर कैसे काम कर रही है, प्राइवेट सेक्टर को कैसे यहाँ पे रेगुलेट करने की जरूरत है, वो स्टेट्स जहाँ पे एक फंक्शनल पब्लिक हेल्थ सिस्टम अच्छा है वहाँ पे कोरोना के जो केस फैटिलिटी रेट्स हैं, मौतें हुई हैं, वो बहुत कम है। इन सब चीज़ों के रिस्पेक्ट में कुछ अच्छे स्टैटिस्टिक्स यहाँ पे दिए गए हैं, कुछ अच्छे फैक्ट्स यहाँ पे दिए गए हैं। इस आर्टिकल को डिस्कस करूंगा। जो नेक्स्ट आर्टिकल है ड्राफ्ट कंट्रोल बिल, तो ये आर्टिकल लिखा है वंदना प्रसाद जी ने। ये काफी कंसर्न है उत्तर प्रदेश के ड्राफ्ट पॉपुलेशन बिल को लेके और उसके खिलाफ बात कर रही हैं। लेकिन खिलाफ बात करने के लिए इन्होंने जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए हैं वो पॉइंट्स रिपीटेड हैं, जैसे programme of action of the International Conference on Population and Development UN 1994 की बात कर रही है, जिसमें बताया गया है कि कोअर्शन से, इंसेंटिव या डिसइंसेंटिव से आप पॉपुलेशन कंट्रोल नहीं कर सकते। फिर ये बोल रही है कि जो नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी है हमारे 2000 की, उसमें भी ये बोला गया है कि भाई आप एजुकेशन पे फोकस करो, चाइल्ड हेल्थ और सर्वाइवल पे फोकस करो, मैटरनल हेल्थ पे फोकस करो, हेल्थ केयर सर्विसेज प्रोवाइड करो, कॉन्ट्रासेप्टिव सर्विसेज प्रोवाइड करो, पॉपुलेशन स्टेबलाइजेशन के लिए अवेयरनेस लाओ, ना कि आप जबरदस्ती कोअर्शन करो, इंसेंटिव्स दो, डिसइंसेंटिव्स दो। फिर ये कुछ और बातों से कंसर्न है। ये इस बात से कंसर्न है कि हमारी सोसाइटी में इस टू चाइल्ड नाम या वन चाइल्ड नाम को लाया जाएगा तो जो सेक्स रेशियो है वो और स्क्यूड हो सकता है, लोग माँ बाप लड़कियों को मारने लगेंगे और लड़कों को पैदा करने लगेंगे। तो जितने भी पॉइंट्स यहाँ पे बताए जा रहे हैं वो सब कहीं ना कहीं हमने पहले बात की है। कुछ अलग स्टैटिस्टिक्स दिए गए जो कि उतने इंपॉर्टेंट मुझे नहीं लगे। पॉपुलेशन कंट्रोल बिल के ऊपर काफी बातचीत पहले हो चुकी है और जो भी मैंने आपको करंट के नोट्स अवेलेबल करवाए हैं उसमें इनफ स्टैटिस्टिक्स हैं, आपको आगे ज्यादा जरूरत है नहीं। ये जो पॉपुलेशन कंट्रोल बिल पे मैंने जो भी पहले एडिटोरियल में बात की है वहां पे इनफ स्टैटिस्टिक्स हैं, there is no need for more, इसलिए मैं इस पर्टिकुलर आर्टिकल को यहाँ पे स्किप कर रहा हूँ। जबरदस्ती एक ही टॉपिक को बार बार 3-4 बार ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। फिर नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो है overdue review, Supreme Court remarks on sedition cases bode well for its inevitable validation. Basically section 124A of the Indian Penal Code, यानी सेक्शन 124A जो है इंडियन पीनल कोड का, जिसके चलते सेडिशन के चार्जेस का इल्जाम लगाया जाता है लोगों के ऊपर, इसको लेके सुप्रीम कोर्ट में बातचीत चल रही है। और रिसेंटली जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं NV Ramana साहब, उन्होंने ये बोला है कि ये जो पर्टिकुलर सेक्शन है आपका इंडियन पीनल कोड का, इसको बहुत ज्यादा गलत तरीके से पूरे देश में मिसयूज किया गया है, बहुत ही गलत इसका इस्तेमाल हुआ है अपोनेंट्स को दबाने के लिए, कम्युनल एजेंडा को पूरा करने के लिए। फिर यहाँ पे इस पर्टिकुलर आर्टिकल में 1962 का जो कॉन्स्टिट्यूशन बेंच का जजमेंट आया था, जहां पे सेक्शन 124A को अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं बोला गया था, तो अब ऐसी क्या बात हो रही है कि सेक्शन 124A को अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोलने की डिमांड जो है वो बढ़ती जा रही है, उसके बारे में एक व्यू पॉइंट दिया हुआ है, इस व्यू पॉइंट को देखेंगे। फिर नेक्स्ट जो आर्टिकल मैं डिस्कस करूंगा आखिरी, वो है राइजिंग अगेन। भाई कोविड-19 के जो केसेस है वो पूरी दुनिया में बढ़ रहे हैं और यहाँ पे दुनिया के हिसाब से स्टैटिस्टिक्स दिए हैं, टोटल नंबर ऑफ केसेस कब कितने हुए, कौन सी कंट्रीज में केसेस ज़्यादा बढ़ रहे हैं। वो कंट्रीज जैसे कि यूएसए और यूके जहाँ पे वैक्सीनेशन रेट बहुत अच्छा है, वहाँ पे लोगों के मरने का रेट काफ़ी कम है। देखिए इन्फेक्शन तो हो रहा है, बट इन्फेक्शन के होने का रेट और लोगों के मरने का रेट, ये दोनों ही वैक्सीनेशन की वजह से सुधर रहा है, ऐसा भी इस पर्टिकुलर आर्टिकल में बताया गया, तो इसको देखेंगे। तो ये तीन आर्टिकल्स डिस्कस करेंगे, तीन आर्टिकल्स थोड़े से यूनिक है। उससे पहले अपने मेंबर्स का स्वागत कर लेते हैं, देखते हैं वो किसने ज्वाइन किया है। तो सौम्या एस प्रधान ने हमको ज्वाइन किया है। ये सौम्या का 8th month है as a member, 7 month he already member रह चुकी हैं। So thank you so much Saumya for joining as a member. मतलब बहुत ही कम ऐसे बच्चे हैं जो 7, 8, 9, 10 महीने से मुझे मेंबर्स बने नजर आ रहे हैं, तो स्पेशल thanks to you. फिर अजय मालीवाल ने हमको ज्वाइन किया है, अमित कुमार ने हमको ज्वाइन किया है, अनीश कुमार ने हमको ज्वाइन किया है, फिर एस सौम्या ने हमको ज्वाइन किया है। ये एस सौम्या का 3rd month है as a member, so welcome S Saumya. Then Subhash Uniyal ने हमको ज्वाइन किया है, सुकेश कुमार ने हमको ज्वाइन किया है, दिलीप जी ने हमको ज्वाइन किया है, साहिल वर्मा ने हमको ज्वाइन किया है। तो I welcome you all guys, Sahil, Dilip, Sukesh Kumar, Subhash Uniyal, S Saumya, Anish Kumar, Amit Kumar, Ajay Malvi, Saumya S Pradhan. मैं आप सबका स्वागत करता हूं अपने चैनल पे। Thank you so much guys for supporting, thank you for being a member, thank you for the consistent support. चलिए अब शुरू करते हैं अपने इस पर्टिकुलर लेक्चर को। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन डेफिनेटली दबा दीजिए अगर अब तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, या फिर जो भी आपके दोस्त हैं जो फिर एग्जाम किया, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, उनको सब्सक्राइब नहीं करवाया तो डेफिनेटली करवा दीजिए। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, वहाँ पे आप अपने मैसेजेस भेज सकते हैं। जब भी मौका मिलेगा मैं जवाब देने की कोशिश करूँगा। अभी मैं जवाब इसलिए नहीं दे पा रहा हूँ, रीज़न बीइंग कि आपका कोर्स खत्म करने में लगा हुआ हूँ, बहुत सारी वीडियोस वगैरह बनानी होती हैं और थोड़ा सा शेड्यूल आप कह लो कि प्रीलिम्स के एग्जाम तक टाइट रहेगा, लेकिन उसके बाद से डेफिनेटली मैं इंस्टाग्राम की जवाब थोड़े और प्रोएक्टिवली देना शुरू कर दूंगा। साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिए इस लेक्चर्स की नोटिफिकेशन के लिए। एक किसी पर्टिकुलर टाइम पे मैं टेलीग्राम के अंदर बहुत सारे लिंक्स अपडेट करूंगा, तो आप उस हिसाब से पढ़ सकते हैं। जो भी नए अपडेट्स हैं, जो भी नई इन्फॉर्मेशन है वो आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगी, इसलिए टेलीग्राम ग्रुप डेफिनेटली ज्वाइन कर लीजिए। Now starting with the first article, India needs a renewed healthcare system. The new health minister needs to focus on the core lessons from the pandemic and rebuild trust in public health. ध्यान दीजिए, rebuild trust in public health. Public health मतलब वो हेल्थ फैसिलिटीज जो सरकार ने मुहैया कराई है, मतलब सरकारी अस्पताल आप कह लो।
तो सरकारी अस्पताल के हालात इंडिया में बहुत ज्यादा खराब है। नए हेल्थ मिनिस्टर आए हैं मनसुख मांडविया साहब, और नए हेल्थ मिनिस्टर के सामने बहुत सारे चैलेंजेस हैं। इनको ये समझना है कि पहले के जो हेल्थ मिनिस्टर हैं वो क्या नहीं करके गए। इनको ये समझना है कि जो लोग हैं वो सरकार से ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहे हैं पब्लिक हेल्थ फ्रंट पे, और यहाँ पे चीज़ों को बहुत हद तक सुधारने की ज़रूरत है। अभी किस तरीके से सुधारने की ज़रूरत है ये दो स्टेट्स के कंपैरिजन से यहाँ पे बताया गया। क्या लॉजिक दिया जा रहा है? लॉजिक दिया जा रहा है कि भाई किसी भी आबादी के लिए availability of functional public health system is literally question of life and death. Functional public health system मतलब फंक्शनल सरकारी हॉस्पिटल किसी आबादी में कितने हैं, ये उस पर्टिकुलर आबादी के लिए जिंदगी और मौत का सवाल हो जाता है। और इस चीज को दो स्टेट्स को कंपेयर करके बताया गया। दो स्टेट्स जहां पे कोविड-19 के केसेस पूरे इंडिया में सबसे ज्यादा है, एक महाराष्ट्र एक केरला। मैंने पहले भी कुछ आर्टिकल्स बनाए थे जहां पे मैंने केरला की तारीफ की थी और मैंने बोला था कि भाई केरला की कोरोना हैंडलिंग बहुत अच्छी है। तो कुछ लोगों ने काउंटर पे एक एडवर्स कमेंट करके मुझसे बोला था कि सर कैसे आप कह सकते हो कि केरला की हैंडलिंग इतनी अच्छी है, इतना तो ज्यादा कोरोना वायरस फैल रहा है, केरला की हालत कितने खराब है, कितने लोग मर रहे हैं। तो मैंने केरला को बेटर किस रिस्पेक्ट में बताया था वो यहाँ पे आपको पता चलेगा। अगर आप महाराष्ट्र केरला की बात करो तो जो per capita gross state domestic product है ना, मतलब स्टेट का डोमेस्टिक प्रोडक्ट उसको डिवाइड कर दो उनकी आबादी से, तो per capita state domestic product हो गया। तो ये महाराष्ट्र और केरला का ऑलमोस्ट बराबर है और वन ऑफ the highest है इंडिया में। Got it? और अगर आप कोविड-19 का केस फैटिलिटी रेट देखोगे महाराष्ट्र और केरला के अंदर, तो केरला के लिए है 0.48% और महाराष्ट्र के लिए है 2.04%। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि अगर एक्स नंबर ऑफ लोग कोरोना वायरस से इन्फेक्ट होते हैं केरला में, तो केवल 0.48% ऑफ एक्स मरेंगे। केस फैटिलिटी रेट का मतलब क्या होता है? जितने लोगों को कोरोना वायरस हुआ उसमें से कितने परसेंटेज मर गए। तो अगर एक्स लोगों को केरला में कोरोना वायरस हो रहा है तो 0.48% मर रहा है। वहीं पे अगर आप महाराष्ट्र में आ जाओ तो अगर एक्स लोगों को कोरोना वायरस हो रहा है तो 2.04% मर रहा है। मतलब ऑलमोस्ट 4 गुने से भी ज्यादा कह लीजिए आप केरला के। मतलब case fatality rate of Maharashtra is more than 4 times of Kerala. Point समझ में आया? पॉइंट क्या है? पॉइंट ये है कि यहाँ पे फर्क कहाँ पे नजर आ रहा है? फर्क इस तरह नजर आ रहा है कि there is huge difference in the effectiveness of public health system of both states. उतने ही नंबर ऑफ केसेस जब महाराष्ट्र में आ रहे हैं और जब केरला में आ रहे हैं, महाराष्ट्र में 4 गुना लोग रह रहे हैं, मर रहे हैं। अब इसकी वजह क्या है? वजह यह है कि जो केरला का पब्लिक हेल्थ सिस्टम है वो महाराष्ट्र से बहुत ज्यादा इफेक्टिव माना गया। केरला में per capita 2.5 times more government doctors है, मतलब कि महाराष्ट्र के रिस्पेक्ट में हर पर्टिकुलर पर्सन पे पर कैपिटा पे 2.5 गुना ज्यादा डॉक्टर्स हैं केरला के अंदर। फिर गवर्नमेंट हॉस्पिटल बेड्स केरला के अंदर प्रोपोर्शनली महाराष्ट्र से ज्यादा है।
प्लस केरला की सरकार पर कैपिटा 1.5 गुना फंड्स एलोकेट करती है सरकारी हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पे हर साल। किससे 1.5 गुना? महाराष्ट्र के खर्चे से 1.5 गुना। और महाराष्ट्र की खास बात की जाए तो महाराष्ट्र में बहुत बड़ा प्राइवेट हेल्थ केयर सेक्टर है, मतलब बहुत सारे प्राइवेट हॉस्पिटल्स प्रोलिफरेट कर रहे हैं महाराष्ट्र के अंदर, केरला के अंदर भी कर रहे हैं, बट केरला का जो पब्लिक हेल्थ केयर सिस्टम है वो महाराष्ट्र से मच बेटर है। चाहे पैसों के एलोकेशन की बात कर लो, चाहे number of availability of hospital beds की बात कर लो, और चाहे आप नंबर ऑफ डॉक्टर्स की बात कर लो। तो यहाँ पे अगर महाराष्ट्र और केरला को आप कंपेयर करते हो तो इकोनॉमी में भले ही वो सिमिलर हो जाए, पर मतलब डोमेस्टिक प्रोडक्ट की बात कर रहा हूँ, वैसे तो ओवरऑल जीडीपी आपकी महाराष्ट्र की ज़्यादा है, बट अगर पर कैपिटा जीडीपी की बात की जाए तो डेफिनेटली महाराष्ट्र और केरला ऑलमोस्ट बराबर है, लेकिन केरला महाराष्ट्र से मच बेटर है बहुत सारे हेल्थ इंडिकेटर्स में। तो इससे क्या पता चलता है? इससे ये मालूम पड़ता है कि अगर आपकी पब्लिक हेल्थ केयर फैसिलिटीज अच्छी हैं, कहने का मतलब ये है कि अगर आपके सरकारी हॉस्पिटलों का हिसाब अच्छा है तो आपने कोरोना की डीलिंग अच्छी की होगी। इस टर्म्स में नहीं कि आपने अपने नंबर ऑफ इन्फेक्शंस को रोक लिया। देखिए नंबर ऑफ इन्फेक्शंस कितने फैलेंगे इससे हॉस्पिटल से क्या लेना देना है। हॉस्पिटल में इंसान तब पहुंचता है ना जब उसको कोरोना वायरस हो जाता है, उससे पहले तो ना जाके वो हॉस्पिटल में बैठता है। तो कुल मिला के केसेस क्यों फैलेंगे? तो भाई वो लोगों के सोशल डिस्टेंसिंग बिहेवियर के बेसिस पे फैलेंगे। कौन कितना घूम रहा है, कौन कितना दूसरे से मिल रहा है, कौन कितनी सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो कर रहा है, कौन कितना मास्क पहन रहा है। अभी एक इंसान इन्फेक्ट हो गया, उसके बाद वो हॉस्पिटल जाता है, तो उसके बाद की डीलिंग की अगर बात की जाए तो आप कह सकते हो केरला दूसरे स्टेट्स को परफॉर्म कर रहा है, मतलब केरला के जो सरकारी हॉस्पिटल का इंफ्रास्ट्रक्चर है वो ज्यादा बेटर परफॉर्म कर रहा है। ये फैक्ट यहाँ पे बताने की कोशिश की जा रही है। फिर क्या बोला जा रहा है? Robust government healthcare services in Kerala have translated into a more effective outreach, time testing, early case detection and more rational treatment for COVID-19 patient. मतलब कोविड-19 पेशेंट के लिए ज्यादा रैशनल ट्रीटमेंट, ज्यादा effective outreach, timely testing, early case detection, ये सब केरला में देखने को मिला है, जिसके चलते फैटिलिटी रेट्स केरला में काफी कम है। ओके, फैटिलिटी रेट मतलब ये नहीं कि कितने केसेस हो रहे हैं, केसेस तो केरला में जबरदस्त आ रहे हैं। कुछ पिछले 3-4 दिनों से आप न्यूज सुन रहे होगे कि भैया इंडिया के majority of the cases Kerala में ही आ रहे हैं, लेकिन केसेस आने के बाद उनकी हैंडलिंग अगर आप कंपेयर करोगे तो केरला की मच बेटर है। तो इसमें कोविड-19 की पैंडेमिक से रिलेटेड मैसेज क्या निकल के आता है? A neglect of public health system can mean large scale avoidable losses of lives, hence public health services must be upgraded rapidly and massively as a topmost priority. मतलब सरकारी हॉस्पिटल की जो सुविधा है ये किसी भी हाल में कॉम्प्रोमाइज नहीं होनी चाहिए, ये भाई लोगों को बहुत मदद देती है। अब इस रिस्पेक्ट में यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि अगर सरकारी प्रायोरिटीज की बात की जाए तो बेसिकली सरकार को क्रिटिसाइज ही कर रहे हैं, बट एक इनडायरेक्ट तरीके से कर रहे हैं कि सरकार सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट में 20,000 करोड़ रुपए खर्च कर रही है। अगर ये सरकार 20,000 करोड़ रुपए सारे देश के गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ऑक्सीजन प्लांट्स लगाने पे सेटअप कर दे तो इंडिया में जो 25,000 गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स है ना, उनमें 2/3 में ऑक्सीजन प्लांट लग जाएंगे।
और इससे भाई लाखों कोविड-19 और नॉन कोविड-19 पेशेंट्स की जान बचाई जा सकती है। तो एक तो ये आप कह सकते हो यहाँ पे व्यू पॉइंट दे रहे हैं। फिर क्या बताया जा रहा है कि भाई नए हेल्थ मिनिस्टर को नेशनल हेल्थ मिशन पे ध्यान देने की जरूरत है। 2017-18 से नेशनल हेल्थ मिशन काम कर रहा है और नेशनल हेल्थ मिशन को जो भी पैसा एलोकेट हो रहा है ना केंद्र सरकार की तरफ से, वो काफी कम हो गया है। Okay, union government allocations for NHM have declined in real terms, resulting in inadequate support to states for core activities such as immunization, while systematic gaps affect the delivery of COVID-19 vaccination. कहने का मतलब यह है कि नेशनल हेल्थ मिशन के अंदर पैसा केंद्र की सरकार कम एलोकेट कर रही, उससे राज्य की सरकारों के पास कम पहुंच रहा है। कोविड-19 की वैक्सीनेशन की डिलीवरी प्रॉपर तरीके से नहीं हो रही है। इन सब चीजों को देखिए सही करने की बात की जा रही है। फिर क्या बोला जा रहा है, कोविड-19 के दौरान पब्लिक हेल्थ सर्विसेज में खासा कमी आई है। नेशनल अर्बन हेल्थ मिशन के हालात बहुत खराब चल रहे हैं। इस साल अगर आप केंद्र सरकार का एलोकेशन देखोगे नेशनल अर्बन हेल्थ मिशन को, तो that is pathetically low, 1000 crore रुपए एलोकेट किया गया। अगर आप पूरे देश में नेशनल अर्बन हेल्थ मिशन को केवल 1000 करोड़ रुपए एलोकेट करते हो तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि अर्बन इंडिया में रहने वाले जितने भी इंडियंस हैं उनके ऊपर प्रति महीना सरकार केवल 2 रुपये एलोकेट कर रही है। सोचिए अर्बन इलाकों में मुंबई, दिल्ली, लखनऊ जैसे शहरों में जो इंडियंस रह रहे हैं उनके ऊपर प्रति महीना सरकार केवल 2 रुपया खर्चेगी। अब 2 रुपए से क्या ही हो जाएगा आज की डेट में, 2 रुपए में तो आज की डेट में समोसा भी नहीं मिलता है। तो ये बातें यहाँ बताई जा रही। तो इस सिचुएशन को बदलने की जरूरत है। Okay, and as recommended by the Parliamentary Standing Committee for reaching the national health policy targets, the government must allocate 1.6 lakh crore for public health during the current year. तो वही पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी ने ये बोला है कि अगर नेशनल हेल्थ पॉलिसी के टारगेट्स को मीट करना है तो 1.6 लाख करोड़ रुपए एलोकेट करो। अभी भाई जितना भी सेंट्रल हेल्थ बजट आया है उसका दुगना करना पड़ेगा अगर आपको 1.6 लाख करोड़ एलोकेट करना है। और केंद्र सरकार की देखिए एक बात तो माननी पड़ेगी कि कुछ लिमिटेशंस हैं। केंद्र सरकार अनलिमिटेड तरीके से हर जगह पैसा एलोकेट नहीं कर सकती। उनको डिफेंस में भी खत्म करना है, उनको इंफ्रास्ट्रक्चर में भी खत्म करना है, उनको इकोनॉमी को भी हटाने में खत्म करना है, उनको हेल्थ में भी खत्म करना है। तो एक बैलेंस बना के चलना है। तो ये हेल्थ के सेक्टर में यहाँ पे साफ साफ सरकार से डिमांड की जा रही है कि भैया ज्यादा पैसा एलोकेट करो ताकि रूरल और अर्बन इलाकों में हेल्थ सर्विसेज को इंप्रूव किया जा सके। ठीक है, अब यहाँ पे हेल्थ के फील्ड में एक और बहुत मेजर मुद्दे पे आते हैं और वो मेजर मुद्दा है प्राइवेटाइजेशन। यहाँ पे ये बोला गया कि कोविड-19 के पैंडेमिक के दौरान, अब देखिए सब तो इतने लकी है नहीं कि वो सरकारी हॉस्पिटल्स में अपना ट्रीटमेंट ले लें, बहुत सारे लोग मजबूरी में एकदम से भाग के कहाँ गए, तो वो भाई गए प्राइवेट सेक्टर में। अभी प्राइवेट सेक्टर में बड़ी प्रॉब्लम है। प्राइवेट सेक्टर में रेट्स को रेगुलेट करना, स्टैंडर्ड्स ऑफ केयर को मेंटेन करना, ये अपने आप में एक मेजर इशू रहा है। बहुत सी जगहों पे लोग हॉस्पिटल जा रहे हैं, हॉस्पिटल में मैसिव हॉस्पिटल्स बिल्स बन रहे हैं, एक हफ्ते का 1 लाख से 3 लाख का बिल बन जा रहा है, ये बहुत नॉर्मल है।
ओके, फिर रेमडेसिविर पैनिक फैल गया था। रेमडेसिविर के इंजेक्शन भाई 30-30, 40-40, 60-60 हजार के मिल रहे थे और उसमें भी वो नमक का पानी घोल के लोगों को दे रहे थे, पता ही नहीं चल पा रहा था कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो कोविड-19 में इस प्रकार का जो पैनिक फैला है ये क्या दिखाता है? ये एक रॉन्ग, मतलब आप कह सकते हो ना कि चीजें प्रॉपर तरीके से रेगुलेटेड नहीं है, प्राइवेट सेक्टर्स अपॉर्चुनिस्टिक होकर सही समय पे पैसा कमाने के लिए काम कर रहे हैं और उसमें भी म्यूकोरमाइकोसिस जैसी प्रॉब्लम आ गई है। वो क्यों आ रही है? वो फिर अनसाइंटिफिक प्रिस्क्रिप्शन ऑफ मेडिसिन। तो जब कोरोना वायरस को कोई स्टेरॉइड ठीक नहीं कर सकता तब भी स्टेरॉइड आप दिए ही जा रहे हो कोविड-19 पेशेंट्स को, जबकि आपको स्टेरॉइड्स तब देने चाहिए जब साइटोकिनिन स्टॉर्म आ जाए। साइटोकिनिन स्टॉर्म मतलब कि एक पेशेंट का इम्यून सिस्टम उसी के आप कह सकते हो बॉडी को सेल्स को मारने लगे, तब स्टेरॉइड्स दिए जाते हैं। बट कोरोना में कुछ समझ में नहीं आ रहा है, बुखार ज्यादा पड़ा है तो भर भर के स्टेरॉइड्स दे रहे हैं, तो नॉर्मल इंसान का भी शुगर बढ़ रहा है और जब नॉर्मल इंसान का शुगर बढ़ रहा है he is becoming susceptible to mucormycosis. तो ये काफी प्रॉब्लम्स यहाँ पे रही हैं जिनकी प्रॉपर डीलिंग की जरूरत है। और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्या है कि there is a need for comprehensive regulation of private hospitals. Private hospital का कॉम्प्रिहेंसिव रेगुलेशन यहाँ बहुत जरूरी है। इसके लिए सरकार को अभी भी नेसेसरी स्टेप्स लेने ताकि इंप्लीमेंट किया जा सके clinical establishment registration and regulation act CEA को। 2010 में clinical establishment registration and regulation act pass हुआ था। अभी के लिए 11 स्टेट्स में ये एक्टिव है। इस पर्टिकुलर एक्ट को प्रॉपर तरीके से देश में इंप्लीमेंट नहीं किया गया है। सेंट्रल मिनिमम स्टैंडर्ड्स जो इश्यू किए जाते हैं किसी पर्टिकुलर एक्ट के अंदर, जो रूल्स एंड रेगुलेशंस इश्यू किए जाते हैं वो केंद्र की सरकार करती है, वो समय समय पे इश्यू नहीं हुए हैं। और ये पब्लिक डिस्ट्रेस के दौरान, कोरोना के दौरान भी नहीं किया गया। ऐसा लग रहा है जैसे सरकार खुद प्राइवेटाइजेशन को प्रमोट कर रही है हेल्थ सेक्टर में। ठीक है, खास बात यह है कि केंद्र सरकार ने प्राइवेट हॉस्पिटल्स को रेगुलेट करने के लिए खासा कुछ ज्यादा किया नहीं है। जो थोड़े बहुत रेगुलेशन किए हैं, कैसे किए हैं कि भाई कोरोना के टेस्ट के ऊपर एक अपर लिमिट लगा दी कि हाँ भाई आप 850 रुपये या 900 रुपये प्रति टेस्ट से ज्यादा चार्ज नहीं कर सकते। तो इस प्रकार की कुछ लिमिट्स ही लगाई गई है। प्रॉपर तरीके से सरकारी ये जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स है इनको कंट्रोल नहीं किया गया। और ये जो प्राइवेट हेल्थ केयर है, चूंकि ये कॉमर्शियल बेसिस पे काम करते हैं तो ये लूटने में ज्यादा इन्वॉल्व होते हैं। तो that is why this is a very serious need to regulate private health care. But ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे सरकार इंटरेस्टेड सी नहीं लग रही। ऊपर से नीति आयोग की जो लेटेस्ट रिपोर्ट आई है वो तो ऐसा लग रहा है कि और प्राइवेटाइजेशन को सपोर्ट कर रही है। तो अगर आप देखो तो अभी रिसेंटली नीति आयोग ने रिपोर्ट पब्लिश की थी, investment opportunities in India health care sector. इस पर्टिकुलर रिपोर्ट में नीति आयोग ने बोला कि भैया हेल्थ केयर को और प्राइवेटाइजेशन करेंगे इंडिया में और इंडिया को one of the most privatised health care systems मतलब बनाने का यहाँ पे टारगेट हो रहा है। देखिए सबसे खास बात यह कि इंडिया में प्राइवेटाइजेशन हेल्थ केयर में ऑलरेडी बहुत ज्यादा है। यूएस में, इंडिया में ये कुछ ऐसी कंट्रीज काउंट होती हैं जहां पे private health care system dominate करता है। उसके ऊपर से भी नीति आयोग की जो investment opportunities in India health care sector है ये और प्राइवेटाइजेशन को प्रमोट कर रही है।
खास बात यह है कि प्राइवेट प्रोवाइडर्स इतनी इरेशनल तरीके से कोविड-19 के एपिडेमिक के दौरान डीलिंग कर रहे हैं और उसके बाद भी अनरेगुलेटेड प्राइवेट हेल्थ केयर के गलतियों को हटाने के बजाय सरकार यहाँ पे और प्राइवेट प्लेयर्स को इन्वेस्टमेंट करने के लिए इनवाइट कर रही है और इस कोविड-19 एपिडेमिक को एक प्राइम बिजनेस अपॉर्चुनिटी की तरह देख रही है। अगर आप प्राइम बिजनेस अपॉर्चुनिटी की तरह देखते हो कोविड-19 को, then definitely it is an attack on the health rights of a particular individual, क्योंकि ये प्राइवेट प्लेयर्स तो पैसा कमाने के लिए भाई काम करते हैं। तो जब तक आप एक सोशलिस्टिक मॉडल से, जब तक आप एक लोगों के बेनिफिट के मॉडल से इस कोरोना को नहीं देखते हो, तब तक चीजों को ठीक कर पाना बहुत मुश्किल है। आपको लोगों को free public health care available करवाना, हॉस्पिटल की सुविधा उनको फ्री अवेलेबल करवाना, ये सोच होनी चाहिए। जबकि सरकार की सोच ये है कि ज्यादा प्राइवेट इन्वेस्टमेंट आए हेल्थ सेक्टर में। एक लिमिट से ज्यादा प्राइवेटाइजेशन केवल अमीरों को और अपर मिडिल क्लास को सपोर्ट करेगा, गरीब और नीचे दबते चले जाएंगे। ये व्यू पॉइंट आपका इस आर्टिकल से निकलता आ रहा है, जो कि मुझे लगा कि काफी वैलिड व्यू पॉइंट है। ओके भाई, प्राइवेटाइजेशन को रोकने की तो देखिए जरूरत है और केंद्र सरकार एक लिमिट से ज्यादा प्राइवेटाइजेशन को रोकने की कोशिश नहीं कर रही है, ठीक है। ये बहुत ज्यादा अर्जेंट है कोरोना के पैंडेमिक, क्योंकि ये प्राइवेट प्लेयर्स तो भाई लूट लेते हैं लोगों को। ओके, फिर नेक्स्ट बात करते हैं overdue review. Supreme Court remarks on sedition cases bode well for its inevitable invalidation. भाई रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट में बातचीत हुई और तो रिसेंटली हमारे चीफ जस्टिस NV Ramana साहब ने ये बोला कि भाई क्यों ये 75 साल ऑफ इंडिपेंडेंस के बाद भी ये जो आपका सेक्शन 124A है वो हमारे इंडियन पीनल कोड पे एग्जिस्ट कर रहा है। यहाँ पे चीफ जस्टिस साहब ने ये बोला है कि भाई पुलिस फोर्सेस ने पूरे देश में कई बार रैम्पेंट मिसयूज किया है इस सेक्शन 124A का, और कि देखिए सरकार को भी यहाँ पे रिमाइंड करवा रहे हैं आपके NV Ramana साहब की ये जो सेक्शन 124A है, सेडिशन लॉ है जो, वो एक्चुअली में इसलिए लाया गया था ताकि हमारे फ्रीडम मूवमेंट को दबाया जा सके, हमारे जो फ्रीडम फाइटर्स थे जो कि उस समय की ब्रिटिश सरकार के अगेंस्ट बोलते थे उनको दबाया जा सके। तो जब ये फ्रीडम मूवमेंट को दबाने के लिए लाया गया था तो हमारे संविधान के प्रोमलगेट होने के बाद, हमारे इंडिपेंडेंस के बाद इसको स्टैट्यूट बुक पे क्यों रखा गया, वो भी देखेंगे क्यों रखा गया, हालांकि पहले भी हमने देखा है। कुल मिला के ओवरऑल जिस टोन से यहाँ पे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने सेक्शन 124A के बारे में बात की है, इससे एक चीज तो पता चलती है कि शायद जुडिशरी का यहाँ पे मूड है कि एक कॉम्प्रिहेंसिव रिकंसीडरेशन किया जाएगा सेक्शन 124A का। क्योंकि एक बात तो तय है कि सेक्शन 124A को पिछले कुछ सालों में गलत तरीके से इस्तेमाल किया गया और बहुत फ्रीक्वेंटली इस्तेमाल किया गया to suppress dissent, criminalise strident political criticism and taint opponents with the tag of being anti national. Anti national का टैग बहुत हद तक लगाया गया और सेडिशन लॉ में उठा के जेल में डाल दिया गया। अब खास बात यह है कि सेक्शन 124A को आप अनकॉन्स्टिट्यूशनल क्यों बोल रहे हो, क्योंकि इसका पोटेंशियल फॉर मिसयूज बहुत ज्यादा है।
और यहाँ पे जो रूलिंग रिजीम है वो उसको अपोजिशन के अगेंस्ट इस्तेमाल करता है, जर्नलिस्ट के अगेंस्ट इस्तेमाल करता है। और ऐसा नहीं केवल केंद्र सरकार के लोग, राज्य सरकारों में भी ऐसा होता है। राज्य सरकार जो है वो अपने अपोजिशन को दबाने के लिए सेडिशन लॉ का इस्तेमाल करता है। और ऐसा नहीं कि प्रेसिडेंट सरकार में बीजेपी में ऐसा हो रहा है, कांग्रेस के समय पे भी इसको गलत तरीके से इस्तेमाल किया गया। तो irrespective of the political parties, irrespective whether it is a central government और स्टेट गवर्नमेंट, इस लॉ का इस्तेमाल गलत तरीके से हुआ है। अब कुल मिला के देखा जाए तो वो तीन वजह हैं, वो तीन पॉलिटिकल वजह हैं जिसकी वजह से सेडिशन लॉ का गलत इस्तेमाल होता है। पहला, to suppress criticism and protest against particular policies and projects of the government. Government की पॉलिसीज और प्रोजेक्ट्स को जो भी क्रिटिसाइज कर रहा है उसको दबाने के लिए, उसको सप्रेस करने के लिए। फिर to criminalise dissenting opinions from rights defenders, lawyers, activist and journalist. जो भी लॉयर्स हैं, एक्टिविस्ट हैं, जर्नलिस्ट हैं, ह्यूमन राइट्स डिफेंडर्स हैं, वो अपने व्यू पॉइंट देते हैं और इन व्यू पॉइंट्स को क्रिमिनलाइज करता है ये बेसिकली सेडिशन लॉ। और टू सेटल पॉलिटिकल स्कोर्स, कभी कभी पॉलिटिकल स्कोर्स को सेटल करने के लिए भी गलत तरीके से इल्जाम लगा दिया जाता है इस सेडिशन लॉ के अंदर। अब बात की जाए तो पहले भी सेडिशन लॉ के ऊपर बातचीत हो चुकी है 1962 में। 1962 में भी सुप्रीम कोर्ट ने इस सेडिशन लॉ के ऊपर बातचीत की थी और उस समय पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि देखिए भाई, सेडिशन लॉ पूरी तरीके से अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला कि ये जो ब्रिंग इनटू हेट्रेड और कंटेम्प्ट और ये जो to create disaffection towards the government established by law, ये जो दो पर्टिकुलर फ्रेजेस दे रखे हैं ना इस सेक्शन, ये सेक्शन 124A के अंदर, इन पर्टिकुलर फ्रेजेस का आपको एक बहुत लिमिटेड नैरो इंटरप्रिटेशन लेना है अगर आप सेक्शन 124A को इन्वोक कर रहे हो, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने 1962 में बोला है। और वो नैरो इंटरप्रिटेशन क्या है? वो नैरो इंटरप्रिटेशन ये है कि अगर कोई वायलेंट तरीके से पर्नीशियस टेंडेंसी के साथ पब्लिक ऑर्डर को डिस्टर्ब करने की कोशिश करता है, पब्लिक डिसऑर्डर फैलाता है, वायलेंस करता है, जबरदस्ती साजिश करके एक इलेक्टेड सरकार को गिराने की कोशिश करता है, अगर इस प्रकार की चीजें हो रही हैं तो उस केस में सेडिशन लॉ को इन्वोक किया जा सकता है। ये 1962 में सुप्रीम कोर्ट ने बोला। 1962 में भी सुप्रीम कोर्ट के पास ये सवाल आया था क्या ये सेडिशन लॉ सही है, तो उस समय पे बोला सुप्रीम कोर्ट ने कि देखिए लिबरली ये बिल्कुल सही नहीं है। तो ये जो ब्रिंग इनटू हेट्रेड और कंटेम्प्ट और to create disaffection towards the government established by law, इन सब पर्टिकुलर स्टेटमेंट्स को आपको इस तरीके से इन्फर करना है कि कोई वायलेंट तरीके से सोसाइटी में बवाल मचाता ना फिरे, वायलेंस करता ना फिरे, पब्लिक डिसऑर्डर फैलाता ना फिरे। और इस पर्टिकुलर आप कह सकते हो कि इंटरप्रिटेशन के साथ इस लॉ को यहाँ पे इन्वोक करना है। ठीक है, तो एटेन्यूएटेड इंटरप्रिटेशन था। तो बेसिकली सेक्शन 124 एक आप इस्तेमाल कर सकते हो, जरूरत से ज्यादा वायलेंस या पब्लिक डिसऑर्डर फैलाओगे तो ही तुम्हारे ऊपर इल्जाम लगाया जाएगा। लेकिन हमने ये चीज देखी है कि नो डाउट यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने 1962 में एक एटेन्यूएटेड, एक बहुत लिमिटेड इंटरप्रिटेशन लेने को बोला सेक्शन 124 ए का, लेकिन हमारे पॉलिटिशियंस ने इसको बहुत वाइड स्प्रेड तरीके से लिया है। कोई केस हो, कुछ भी बोल दो सरकार के अगेंस्ट, सेडिशन लॉ में अंदर।
और आप देखो 1962 के बाद से लेके अब तक सुप्रीम कोर्ट के ऐसे बहुत से जजमेंट आ चुके हैं जहां पे फंडामेंटल राइट्स प्रोवाइड किए गए हैं, ठीक है, बेसिक प्रिंसिपल डॉक्ट्रिन लेके आई गई जिसके चलते लोगों को ज्यादा राइट्स दिए गए। तो जब लोगों के फंडामेंटल राइट्स का एक ब्रॉड इंटरप्रिटेशन सामने निकल के आ रहा है, लोगों के जो पर्सनल लिबर्टी उसको यहाँ पे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जा रही है, तो ऐसे केसेस में ये सेक्शन 124A का ये जो ब्लैटेंट और मिसयूज हो रहा है ना, ब्लैटेंट मिसयूज, ये बिल्कुल भी सही नहीं है। और खास बात यह कि सेक्शन 124A के शब्दों को इस्तेमाल करके बहुत लिबरली इंटरप्रेट कर रही है पुलिस और सरकार, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ बोला है कि लिबरली इंटरप्रेट आपको नहीं करना है। 2016 में गवर्नमेंट ने खुद पार्लियामेंट में इस बात को माना था कि सेडिशन नाम का जो शब्द है वो बहुत वाइड है, इनको रिकंसिडर करने की जरूरत है। लॉ कमीशन ने भी अपने कंसल्टेशन पेपर 2018 में क्या बोला था, in a democracy singing from the same song book is not a benchmark of patriotism. मतलब कि बड़ा अच्छी लाइन है ये कि एक सॉन्ग बुक कहने का मतलब ये कि मान लीजिए कि एक किताब है, अब उस किताब से आप कुछ पढ़ रहे हो, अब जरूरी नहीं है कि एक देश के अंदर रहते हो तो सब लोग ही उस किताब से पढ़ेंगे तो ही आप उस देश के पैट्रियट बताए जाओगे। सब लोग अपने अपने कल्चरल डाइवर्जेंस को, अपने अपने कल्चरल डिफरेंसेस को फॉलो करके अलग चीज बोल के भी अपने आप को पैट्रियोटिक साबित कर सकते हैं। कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि पॉलिटिकल आइडेंटिटी के बेसिस पे किसी चीज को क्रिटिसाइज करना ये आपको एंटी नेशनल नहीं बनाता है, लेकिन चूंकि यहाँ पे पॉलिटिक्स इन्वॉल्व है इसलिए पॉलिटिकल पर्पसेस की वजह से सेडिशन लॉ को इस्तेमाल करके अपोजिशन को दबाने की कोशिश की गई है। और इसलिए अब बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है कि पूरी तरीके से सेक्शन 124A को स्ट्रक डाउन कर दिया जाए, हटा दिया जाए, क्योंकि इसका पोटेंशियल मिसयूज हो रहा है। 1962 के सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को सही तरीके से देखिए इंप्लीमेंट नहीं किया गया, तो इसको हटा देना ही बेटर है, ऐसा व्यू पॉइंट यहाँ पे दिया जा रहा है, ठीक है। और अब आ जाते हैं अपने फाइनल आर्टिकल पे, rising again, adherence to COVID-19 appropriate behaviour is the only way to reduce the impact of a third wave. यहाँ पे अच्छी बात यह कि जो फिगर्स दिए जा रहे हैं वो ग्लोबल फिगर्स हैं। तो भाई fresh daily cases of corona virus globally की अगर आप बात करो तो 28 अप्रैल को लगभग 0.9 मिलियन, मतलब 9 लाख कोरोना वायरस के केसेस आए थे पूरी दुनिया में 28 अप्रैल को। तब से आप देखो तो कोरोना वायरस के केसेस पूरी दुनिया में गिरने लगे। जून 21 पे पूरी दुनिया में कोरोना वायरस के केसेस एक दिन में 3 लाख आए, तो आप कह सकते हो ये लोएस्ट पॉइंट था। लेकिन उसके बाद से फिर से पूरी दुनिया में कोरोना वायरस के केसेस बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। 15 जुलाई को कोरोना वायरस के लगभग 5,30,000 केसेस आए, 0.53 मिलियन केसेस आए पूरी दुनिया में। और आप देखेंगे कि जो सेकेंड वीक है जुलाई का, इसमें ओवरऑल 7 दिनों में 30 लाख कोरोना वायरस के केसेस देखे गए हैं पूरी दुनिया में। फिर एज ऑफ जुलाई 15 2021, मतलब अभी मैं परसों की बात कर रहा हूं, बोला गया कि भाई ओवरऑल 188.9 मिलियन कोरोना वायरस के केसेस रिपोर्ट किए गए, मतलब 18 करोड़ 90 लाख लगभग कोरोना वायरस के केसेस दुनिया भर में रिपोर्ट किए गए, जिसमें जो मेजर रीजन है इस कोरोना वायरस का वो है हाईली ट्रांसमिसिव डेल्टा वेरिएंट। ये जो हाईली ट्रांसमिसिव डेल्टा वेरिएंट है वो 111 कंट्रीज में पाया जा चुका है।
ब्राजील, इंडिया, इंडोनेशिया, यूके और कोलंबिया, ये कुछ ऐसे देश हैं जहां पे डेल्टा वेरिएंट की वजह से जो नंबर ऑफ केसेस हैं वो बहुत ज्यादा हैं। और पिछले एक हफ्ते में आप देखोगे कि कुछ कंट्रीज हैं जहां पे कोरोना के केसेस बहुत ज्यादा बढ़े हैं, जैसे जिम्बाब्वे में 72% बढ़े हैं, इंडोनेशिया में 44% बढ़े हैं, यूएस में 38% बढ़े हैं, बांग्लादेश में 35%, यूके में 30%। और कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं कि इन केसेस को लाने के लिए एक मेजर वजह यहाँ पे डेल्टा वेरिएंट हो सकता है। फिर क्या बताया जा रहा है, बहुत सी एशियन कंट्रीज हैं, Vietnam, Malaysia, South Korea, Japan, जहां पे जो कोरोना वायरस का स्प्रेड है इसको रोका गया, लेकिन तब भी केसेस ज्यादा हैं। इंडोनेशिया एक ऐसी कंट्री थी जिसने बीच में कोरोना को काफी अच्छा मैनेज किया था, लेकिन पिछले कुछ हफ्तों में देखा जा रहा है कि इंडोनेशिया में नंबर ऑफ केसेस बहुत ज्यादा बढ़ रहे हैं। 15 जुलाई को इंडोनेशिया में 56,757 केसेस थे। तो इंडोनेशिया एक नए एशियन एपिसेंटर की तरह उभर रहा है। 15 जुलाई को इंडिया में 39,000 आए। अब देखिए इंडोनेशिया में 56,000 केसेस बहुत ज्यादा होते हैं, क्योंकि इंडोनेशिया की आबादी अगर आप इंडिया से कंपेयर करोगे तो बहुत कम है। नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि लेटेस्ट सेंसस के हिसाब से इंडोनेशिया की आबादी कितनी है, तो आप खुद ही उससे अंदाजा लगा लोगे कि इंडोनेशिया में जो नंबर ऑफ केसेस है ना 56,757, उनके पॉपुलेशन के प्रपोर्शन के हिसाब से देखोगे अगर इंडिया के रिस्पेक्ट में बहुत ज्यादा निकल के आते हैं। ठीक है, फिर अगर कोविड-19 से रिलेटेड डेथ्स की बात की जाए तो कोविड-19 से रिलेटेड डेथ्स भी पिछले कुछ हफ्तों में काफी देखने को मिली है। 9 लगातार हफ्तों तक जो ये डेथ्स थी वो गिर रही थी, अब एकदम से बढ़ती हुई देखने को मिली है। 7 जुलाई को एज ऑफ 7 जुलाई 2021 जो टोटल नंबर ऑफ कोविड-19 के चलते डेथ्स हो चुकी हैं पूरी दुनिया में वो 40 लाख क्रॉस कर चुकी हैं। हालांकि हम ये सब जानते हैं कि डेवलपिंग कंट्रीज के डाटाबेस को देखा जाए तो ये एक बहुत ही अंडरस्टेटेड फिगर है, एक्चुअली में बहुत ज्यादा लोग मरे हैं। ओके, पिछली जो 1 मिलियन डेथ्स हुई हैं, 4 मिलियन डेथ्स में जो पिछली लास्ट 1 मिलियन लास्ट 10 लाख डेथ्स हैं, इनको होने में केवल 90 दिन लगे हैं। होता है ना कि पहले 1 मिलियन डेथ्स को होने में कितना समय लगा, फिर अगले 1 मिलियन को कितना, फिर अगले 1 मिलियन को कितना, फिर अगले 1 मिलियन को कितना। तो ये जो लास्ट वाला 1 मिलियन है वो सबसे कम दिनों में हुआ है, 90 दिनों में ही 10 लाख लोग मर गए हैं। तो ओवरऑल कोरोना की वजह से हालत बहुत खराब है। अब इसमें कुछ अच्छे पॉइंट्स भी बताए जा रहे हैं। वो कंट्रीज जिन्होंने अपने वैक्सीनेशन प्रोग्राम को बहुत जबरदस्त तरीके से चलाया है, वहां पे नंबर ऑफ डेथ्स और नंबर ऑफ हॉस्पिटलाइजेशन घटे हैं। मतलब हॉस्पिटलाइजेशन मतलब जितने लोगों को हॉस्पिटल में एडमिट पड़ना पड़ा। तो यूएसए और यूरोप दो ऐसी कंट्रीज हैं जहां पे वैक्सीनेशन कवरेज बहुत ज्यादा है, उसके चलते डेथ्स बहुत कम हुई है और हॉस्पिटलाइजेशन भी बहुत कम करना पड़ा है। अगर यूके की बात की जाए तो यूके में 87% ऑफ the adult population को पहली डोज मिल चुकी है और 67% ऑफ the adult population को 2 डोजेज मिल चुकी है। इसलिए आप यूके में देखोगे कि लोग भी कम अस्पताल में भर्ती हो रहे हैं और जो डेथ है वो भी यूके में बहुत कम हो गई है। अगर आप यूएस की बात करो तो यूएस में भी one of the largest vaccination coverage है। वो स्टेट्स जहां पे कम वैक्सीन कवरेज दी गई है वहां पे ज्यादा लोगों की डेथ हो रही है, ज्यादा लोगों को कोरोना वायरस हो रहा है। और वो स्टेट्स जहां पे वैक्सीनेशन कवरेज बहुत तगड़ी है वहां पे हॉस्पिटलाइजेशन और डेथ्स बहुत कम है।
यूएस की 55% आबादी को पहली डोज मिल चुकी है और यूएस की 48% आबादी पूरी तरीके से वैक्सीनेट हो चुकी है। तो इससे क्या पता चल रहा है? इससे डेफिनेटली एक बात पता चल रही है कि अगर हम वैक्सीन कवरेज को बढ़ाते हैं और ग्लोबल वैक्सीन इक्विटी लेके आते हैं तो डेफिनेटली कोरोना वायरस के अगेंस्ट इम्यूनिटी पाई जा सकती है। ये जो डेडलियर वेरिएंट्स उभर रहे हैं इनको उभरने से रोका जा सकता है। फिर एक बूस्टर डोज की भी बात की जा रही है। अब ये बूस्टर डोज क्या है ये मैं कभी समझाऊंगा आपको। बूस्टर डोज भी एक प्रकार से आप कह सकते हो कि एक डोज है जिससे कोरोना वायरस को कंट्रोल में करने की कोशिश की जाती है। हालांकि बूस्टर डोज थोड़ा अलग तरीके से काम करती है। कुछ लोगों के हिसाब से बूस्टर डोज ये है कि भाई 2 डोज दे दी, उसके बाद एक एक्स्ट्रा डोज दे दो कोरोना वायरस की, तो ये बूस्टर डोज हो जाएगी। ठीक है, इसराइल ने भी कहीं ना कहीं बूस्टर शॉट्स दिए। मैं आपको बता दूं, इसराइल पहले ही अपनी पूरी आबादी को वैक्सीनेशन दे चुका है, उनकी आबादी वैसे भी कम है, और अब वो बूस्टर शॉट्स भी दे रहे हैं उन लोगों को जिनका इम्यूनिटी सिस्टम थोड़ा कॉम्प्रोमाइज है। तो बूस्टर शॉट्स आप कह सकते हो कि कोरोना वायरस के वैक्सीनेशन के बाद एक एक्स्ट्रा लेवल आपको कोरोना वायरस से बचाने के लिए, इम्यूनिटी लाने के लिए देना, ये होता है आपका बूस्टर शॉट। ठीक है, खासकर उन लोगों के लिए जिनका एक कॉम्प्रोमाइज्ड इम्यून सिस्टम है, वैक्सीनेशन से काम नहीं बन पा रहा है, तो इनको एक स्ट्रॉन्ग बूस्टर शॉट्स दिया जिससे कोरोना वायरस से वो बच सके। हालांकि ये बूस्टर शॉट्स बहुत स्ट्रांग होते हैं तो इनके साइड इफेक्ट्स भी निकल के आ सकते हैं। अगर आप इंडिया की बात करिए तो इंडिया में बहुत से स्टेट्स वैक्सीन शॉर्टेजेस को रिपोर्ट कर रहे हैं, भाई इसको ठीक करने की जरूरत है। साथ साथ कोविड-19 अप्रोप्रिएट बिहेवियर लाने की जरूरत है। जब तक आपको वैक्सीन नहीं लग जाती तब तक तो बिल्कुल ही फिजिकल डिस्टेंसिंग, सोशल डिस्टेंसिंग करिए, जब लग जाए तब भी करिए, ताकि जो थर्ड वेव का इंपैक्ट है इसको मिनिमाइज किया जा सके। तो ये था आज का एडिटोरियल डिस्कशन दोस्तों। ज्यादा आर्टिकल्स थे नहीं, 3 आर्टिकल्स थे, इसलिए जल्दी खत्म हो गया। Thank you for watching. I hope आपको कुछ ना कुछ यूजफुल यहाँ पे सीखने को मिला हो। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। Have a great day, good bye.